जय हिंद साथियों, आज हम लोग समझेंगे जो बंगाल की खाड़ी में सितरंग तूफान आया है तो उसका नामकरण किसने दिया है। तो इसके साथ साथ हम ये भी समझेंगे कि नामकरण क्यों वही देश देता है और कैसे, मतलब कि जो तूफान आते हैं क्यों नामकरण अलग अलग देश देता है, ये सारी बातें हम लोग समझेंगे कि किसके नाम पे पड़ता है, कौन देता है इसको, सारी बात हम लोग समझेंगे। देखिएगा, sitarang tufan अभी हाल ही में आया है, बंगाल की खाड़ी में आया, असम राज्य को प्रभावित किया है। इसमें तिहत्तर से अधिक गाँव इसमें प्रभावित हुए हैं और ग्यारह सौ प्लस लोग इससे प्रभावित हुए हैं। इसका नामकरण किसने दिया है? तो इसका नामकरण थाईलैंड दिया है। जो समुद्र में चक्रवात उठता है इनको रोकने वाला कोई नहीं होता है, क्योंकि समुद्र में जो लहरें उठती हैं वो बहुत भयानक रूप से उठती हैं, इनको कोई रोक नहीं पाता है। इसमें नाव डूब जाती है, डगमगा जाती है, अगर छोटी नाव है तो वो तो डूब ही जाती है। तो पहले के चक्रवात जो आते थे, नरगिस होता, उसका नामकरण कैसे, नाम कैसे होता था? नरगिस होता था, एला होता था, कैटरीना होता था, विक्टर होता था, ऐसे ऐसे नाम होते थे पहले के जमाने में, पहले मतलब दो हज़ार के पहले। तो क्या हुआ कि ये सब नाम कैसे पड़ते थे? तो अमेरिकी जो नौसेना थी, जो समुद्र में तूफान आता था, अमेरिकी जो नौसेना थी, तो ये नौसेना जो थी ये अपने पत्नी के नाम पर इन तूफानों का नाम रख देती थी। जैसे मान लीजिए कि कोई तूफान आया और इसमें नौसेना है वहाँ पे, और जब अधिकारी पूछते थे, कौन पूछता था, ये सारी बातें हम लोग करेंगे, कौन इसका नाम रखता है, तो जब वो पूछते थे कि कैसा था वो तूफान, तो कहते थे अरे बाप रे बाप, बहुत भयानक था, जैसे कि हमारी पत्नी है नरगिस जैसे है उतना ही भयानक था। यानी वो उनकी पत्नी की याद आ जाती थी, उनको जो चक्रवात था वो देख के उनको पत्नी की याद आ जाती थी कि अरे इतना भयानक तो हमारी पत्नी रिएक्ट करती है। <laughs> तो ऐसे ही सोचिए, वो मरने के कगार पे हैं, जहाज डूबने वाली है, तभी भी किसकी याद आ रही है? पत्नी की याद आ रही है कि अरे ये तो हमारी पत्नी की तरीके से दिख रही है। तो उनकी पत्नी के नाम पे वो सारे नाम पड़ जाते थे। मान लीजिए किसी की पत्नी का नाम कैटरीना है और तूफान आ गया तो उसको अपने पत्नी की नाम या पत्नी की याद आ गई, अरे ये तो कैटरीना की तरह दिख रही है, मतलब तूफान भयानक रूप ले ली है, तो उस तूफान का नाम कैटरीना हो जाता था। और एक संस्था है W M O, World Meteorological Organization, इसको कहते हैं विश्व मौसम विभाग संगठन, विश्व मौसम विज्ञान संगठन। इसकी स्थापना तेईस मार्च उन्नीस सौ पचास को की गई थी, इसीलिए विश्व मौसम दिवस देखिएगा तेईस मार्च को ही मनाया जाता है।
इसका मुख्यालय तो है जिनेवा, स्विट्जरलैंड में इसका मुख्यालय है। इसके अध्यक्ष कौन है? गेरहान एड्रियन इसके अध्यक्ष हैं। जब तूफान आता था तो यही इसका नामकरण करता था, ये बताते थे जो नौसेना के अधिकारी थे, और यही इसका नामकरण करता था। और सारे पहले जो नाम होते थे सारे औरतों के नाम पे होते थे, नरगिस, कैटरीना, विक्टर, एला, ये सारे नाम औरतों के नाम पे होते थे। फिर इसका विरोध होने लगा, औरतें लोग इसका विरोध करने लगे कि अरे हम इतना भयानक हैं जो हमारे नाम पे इसका नामकरण कर रहे हैं। तो फिर उन्नीस सौ सत्तर से पुरुषों के नाम पे भी इसका नामकरण होने लगा, पुरुषों के नाम पर। लेकिन भारत में हिंद महासागर में यह नाम नहीं होता था। जैसे तूफान इधर आ जाता था हिंद महासागर में तो इसका नामकरण नहीं होता था। तो भारत वालों ने और जो हिंद महासागर से सटे देश हैं वो इसका विरोध किए कि आप लोग उधर का ही नाम रख लेते हैं, इधर का क्यों नहीं रखते हैं, तो इसका विरोध किए। तो सन दो हज़ार में इसका विरोध किया। दो हज़ार चार में चल के एक संगठन बना भारत की पहल पे, दो हज़ार चार में बना। उसमें कौन कौन से देश आए, तो उसमें आठ देश आए। वो आठ देश कौन कौन से थे, तो नीचे से देख लीजिए, श्रीलंका था, मालदीव था, पाकिस्तान, भारत था, पाकिस्तान था, ओमान था, इधर म्यांमार था, थाईलैंड था और बांग्लादेश था। ये आठ देश इधर निकल के आए। तो दो हज़ार चार में निकल के आए और दो हज़ार आठ ने आठ आठ नाम दिया कि जो तूफान आएगा अब उसका नामकरण इस नाम पे होगा। तो आठों ने आठ आठ नाम दिए इस संस्था को, डब्ल्यू एम ओ संस्था को आठ आठ नाम दिए दो हज़ार चार में, ठीक। और उसका नामकरण, मान लीजिए कोई तूफान आया तो उसका नामकरण कैसे की, ये चौसठ नाम हो गया, आठों देशों के आठ आठ नाम, कुल चौसठ नाम हो गया। तो कैसे मालूम चलेगा कि चलिए कि इसी का नाम दे दिया जाए, तो कोई देश विरोध कर करने लगेगा। इसीलिए अल्फाबेट में रखा जाता था। जैसे मान लीजिए पहले बांग्लादेश बी से शुरू हो रहा है, फिर माल माल मालदीव है तो उसके बाद से एम आ गया, फिर म्यांमार है, फिर से एम आ गया। तो इस तरीके से अल्फाबेट में रखे जाते थे देशों के नाम। और फिर इनके द्वारा जो सुझाव दिया गया था, आठ नाम बांग्लादेश के द्वारा दिया गया था, फिर आठ नाम मालदीव के द्वारा, ऐसे आठ आठ नाम सबके द्वारा दिया गया था। तो मान लीजिए कोई तूफान आया तो फिर एक नाम बांग्लादेश का नाम कोई उठा के दे दिया गया कि इस तूफान का नाम ये है। फिर कोई तूफान आया तो मालदीव का एक नाम उठा करके दे दिया गया। ऐसे करके ये चौसठों नाम दे दिए गए ये अल्फाबेट के क्रम में। सबसे लास्ट नाम जो था वो सबसे लास्ट नाम अम्फान था इस चौसठों के नाम में। लेकिन दो हज़ार आठ ये तो आठ ही देश थे, और देश भी कहने लगे कि भाई हमको भी इसमें शामिल करिए, हम भी तो इस क्षेत्र में आते हैं। तो दो हज़ार अठारह में पांच देश और आए। वो पांच देश कौन कौन से थे, तो ईरान, कतर, सऊदी अरब, यू ए ई और अमन, ये पांच देश और आ गए। आठ यहां से, पांच वहां से, तेरह। तो दो हज़ार ये जब चौसठ नाम खत्म हो गया तो तेरहों देश ने फिर तेरह तेरह नाम दिया है। तो तेरह तेरह नाम दिया तेरहों देश ने, तो एक सौ उनसठ नाम हो गया है। अब सारे नाम जो तूफान आते हैं और सारे नाम अब रखे जाते हैं इन्हीं का एक एक नाम उठा करके। अभी जो आया है सितरंग वो थाईलैंड का दिया हुआ है।
इसके साथ साथ ये भी देख लीजिएगा कि यह नाम क्यों दिए जाते हैं, क्या करने के लिए। तो जब ये नाम दिए जाते हैं इसलिए कि वहां की जनता अलर्ट कर दी। ये नाम बहुत छोटे होते हैं, दो अक्षर के, तीन अक्षर के, ताकि लोगों तक ये मतलब आसानी से उनको याद रह चुके। मान लीजिए कोई तूफान आने वाला है तो मौसम विभाग उनको अलर्ट कर देगा कि ये देखिएगा ये तूफान आने वाला है। पता चले इतना बड़ा नाम है तो कोई याद नहीं कर पाएगा, छोटा नाम रहेगा, ऐसे छोटा नाम रहेगा तो सबको याद कर लेगा। तो पहले ही नाम दे दिया जाता है कि ये नाम, ये तूफान आने वाला है, तो जनता क्या होती है, इससे सतर्क हो जाती है। वहां के जो क्षेत्र होते हैं जिस एरिया में वो आने वाला है, इससे सतर्क हो जाते हैं, तो इससे बहुत मदद मिलता है। ये अभी हमने बताया कि ये क्या करते हैं, इनको नाम ये रिकमेंड करते हैं। ये जो नाम देते हैं, जो अभी तेरह तेरह दिया गया है, ये डब्ल्यू एम ओ को नाम दिए हैं। तो फिर ये जो तूफान आता है तो वहां से एक नाम उठाकर दे देता है। ठीक, अभी देखिएगा, अभी ताउते जो आया था उसका नामकरण किसने किया था, तो उसका नामकरण म्यांमार ने किया था। अम्फान जो लास्ट, जो चौसठ नाम था, अम्फान लास्ट था, उसका नामकरण थाईलैंड ने किया था। टी सबसे लास्ट में आता है तो उसका ये थाईलैंड हो गया। गुलाब पाकिस्तान, निवार ईरान, ओखी बांग्लादेश, और भारत का क्या है, गति मेघ आकाश। भारत वाले ऐसे ही नाम रखते हैं, गति मेघ आकाश। अब पाकिस्तान में क्या करता है वो देख लीजिए कैसा नाम रखा है, गुलाब, लैला, नरगिस, बुलबुल। ये ऐसा ही शुरू से ही खचरा है, ऐसा ही नाम रखता है। ये भी नाम हुआ गुलाब, दिन रात इसी में रह जाता है, गुलाब लड़की, ये इसी में रह जाता है। लैला, नरगिस, बुलबुल, ये कैसा नाम है। भारत का नाम देख लीजिए, गति, मेघ, आकाश, वायु, ऐसा ऐसा नाम है भारत का, लेकिन ये उल्टा सीधा नाम रखता है सब। I hope ये सारी बातें आप लोगों को समझ में आई होंगी कि नामकरण कैसे होता है, कौन देता है, ये इंपॉर्टेंट नाम जो एग्जाम में पूछे हुए हैं, ये सारी बातें आप लोगों को समझ में आई होंगी। अगर क्लास अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और अभी तक जिन्होंने भी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें। धन्यवाद साथियों।